राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel K S Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों 6 जून को ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है। इसे गणेश चतुर्थी तथा विनायक चतुर्थी भी कहा जाता है। इस दिन भगवान श्री गणेश का पूजन किया जाता है और इस दिन गुरुवार होने से इस दिन का महत्व और ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि गुरुवार का दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का दिन होता है और भगवान श्री गणेश के संग माता लक्ष्मी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस शुभ संयोग में करने वाला एक ऐसा आसान और चमत्कारी उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से घर में सुख समृद्धि और शांति बनी रहती है और धन का लाभ होता है। विनायक चतुर्थी पर भगवान गणेश की उपासना का विधान है। घर में सुख समृद्धि और शांति के लिए हर माह शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणपति जी की पूजा की जाती है। मान्यता है इस दिन विघ्नहर्ता गणेश जी की पूजा करने से सभी संकट दूर हो जाते हैं। शास्त्रों में धन प्राप्ति के लिए भगवान गणेश की विशेष प्रकार की पूजा का विधान बताया गया है। ऐसी मान्यता है कि इस प्रकार से विघ्नहर्ता गणेश जी की पूजा करने से व्यक्ति को धन लाभ प्राप्त होता है और साथ साथ समस्त संकटों से मुक्ति मिलती है। इस उपाय को करने के लिए गणेश चतुर्थी के दिन स्नान करने के बाद लाल या पीले रंग के वस्त्र पहने। आप अपने घर के मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं और एक बड़ी सी प्लेट लें, उसमें बीचों बीच गणपति जी को विराजमान करें। अगर आपके यहाँ गणेश जी की प्रतिमा या तस्वीर ज़्यादा बड़ी है और वो प्लेट में नहीं आ सकती तो आप गणपति जी के सामने ही एक प्लेट रखें। इसके लिए आप स्टील की, तांबे की प्लेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। भूलकर भी प्लास्टिक की प्लेट का इस्तेमाल ना करें। अगर आपके मंदिर में गणेश जी की कोई प्रतिमा या तस्वीर नहीं है तो आप एक साबुत सुपारी लें। फिर आप थोड़े से साबुत चावल लें, अखंड चावल लेने हैं जो टूटे ना हो। उसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाएं, चावलों को पीले रंग का कर लें और प्लेट के बीचों बीच रख दें। अब चावल पर आप सुपारी रखकर सुपारी को गणपति जी का रूप मानें। अब आप गणपति जी को लाल रंग के सिंदूर से तिलक करें। लाल रंग के सिंदूर की लाली गणपति जी को बहुत पसंद है। इससे आर्थिक क्षेत्र में आने वाली परेशानी और विघ्न से गणेश जी रक्षा करते हैं। अब थोड़ी सी हल्दी लें, उससे भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी को तिलक करें। फिर लाल सिंदूर, कुमकुम या रोली लेकर उसमें थोड़ा सा शुद्ध जल मिलाएं। फिर लाल सिंदूर से भगवान गणेश जी के दोनों तरफ एक एक स्वास्तिक बनाएं।
गणेश पुराण में कहा गया है, स्वास्तिक चिन्ह भगवान गणेश का स्वरूप है, जिसमें सभी विघ्न बाधाएं और अमंगल को दूर करने की शक्ति है। इसे धन की देवी माता लक्ष्मी यानी श्री का भी प्रतीक माना गया है। स्वास्तिक बनाने के बाद दोनों स्वास्तिकों के दोनों तरफ दो दो खड़ी रेखाएं बनाएं। दोनों तरफ से स्वास्तिक को घेर दें। स्वास्तिक के दोनों तरफ बनी ये रेखाएं माता रिद्धि सिद्धि का रूप मानी जाती हैं। अब अपने लेफ्ट हैंड के स्वास्तिक की दोनों रेखाओं के पास शुभ लिखें और राइट हैंड के स्वास्तिक की दोनों रेखाओं के पास लाभ लिखें। फिर थोड़ी सी हल्दी लें। हल्दी से दोनों स्वास्तिकों के मध्य में एक एक बिंदु बनाएं और स्वास्तिक की रेखाओं के मध्य में भी एक एक बिंदु बनाएं। अब भगवान श्री गणेश को और माता लक्ष्मी को लाल रंग के पुष्प चढ़ाएं। भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्प चढ़ाएं। फिर भगवान श्री गणेश को गुड़ का भोग लगाएं और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को गुड़ और चने की दाल का भोग लगाएं। भोग लगाने के लिए कच्चे चने की दाल का इस्तेमाल करें। उसे पानी से धोकर उसका भोग लगाएं और बेसन के लड्डू का भी भोग लगा सकते हैं। अगर गुड़ बेसन के लड्डू ना हो तो आप शक्कर का भोग लगाएं। अब एक शुद्ध घी का दीपक जलाएं और एक धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद भगवान श्री गणेश के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र है ओम गण गणपते नमः। फिर भगवान विष्णु के महामंत्र का 21 बार जाप करें। मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अगर हो सके तो भगवान विष्णु के मंत्र का भी 108 बार जाप करें। फिर भगवान जी की आरती करें। आरती करने के बाद आरती की जोत को पूरे घर में घुमाएं। अब आपने जो भगवान जी को सिंदूर और हल्दी से तिलक किया था उससे अपने भी माथे पर तिलक करें। इससे भगवान जी की कृपा प्राप्त होती है। अब भगवान जी से हाथ जोड़कर अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना करें और सभी विघ्नों को हरने की भी प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद अपने परिवार के सभी सदस्यों के तिलक करें, जिससे उन्हें भी भगवान जी की कृपा प्राप्त हो सके। और जो भगवान जी को आपने भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। जिस प्लेट में आपने पूजा की है अब उस प्लेट को आप मंदिर में ऐसे ही रखा रहने दें और दूसरे दिन स्नान करने के बाद अगर आपने सुपारी को गणेश जी का रूप मान के पूजन किया है तो छोटी सी कटोरी में उन चावलों को रखकर उन पर वह सुपारी गणेश जी का रूप मानकर रख के अपने मंदिर में रखा रहने दें। अगर आप मंदिर में नहीं रखना चाहते तो आप किसी शुद्ध बहते हुए जल में आप इन्हें बहा सकते हैं।
गणेश जी को प्लेट में से हटाने के बाद अब आप थोड़ा सा शुद्ध जल लेकर आप दोनों स्वास्तिक पर चढ़ाएं। स्वास्तिक पर जल चढ़ाते समय ओम गण गणपते नमः मंत्र का जाप करते रहें। थोड़ा सा जल स्वास्तिक पर चढ़ाने के बाद अब जल में आप जो प्लेट में स्वास्तिक शुभ लाभ लिखा है उस सारे सिंदूर को आप उस जल में घोल लें और फिर उसे आप एक लोटे में ले लें। अब सिंदूर मिले हुए इस जल को आप आम या केले के वृक्ष की जड़ में चढ़ा दें। अगर आम या केले का वृक्ष नहीं है तो साफ किसी भी जगह पर लगा हुआ कोई वृक्ष हो या पौधा हो, आप उसकी जड़ में भी उसे चढ़ा सकते हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है, धन का लाभ होता है और घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल ks3 radhe krishna shringar को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.